हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मादवी स्टी पॉइंट आज इस वीडियो हम लोग दिसंबर मन्द के कुछ इंपोटेंट करेंड़ देखेंगे जो कि आने वाले एक्जाम्स के लिए इंपोटेंट है तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को पहला कोशन है भायत को सबसे वड़े रेल सड़क पुल का क्या नाम है तो इस पुल का नाम है वोगी बील जो की दिब्रूगर आसम में है नेक्स्ट कोशन है फोप्स द्वारा जारी भाहत के सौ सबसे अधिक कमाई करने वाले सेलिबिट्रीज की सुची में पहला स्थान किसे प्राप्त हुआ तो ये प्राप्त हुआ है सलमान खान को नेक्स्ट कोशन है पैटा इंडिया की परसन ओफ दा इयर किसे चुना गया है तो ये चुना गया है सोनम कपूर को नेक्स्ट कोशन है आरबिया के पचिस में गवर्नर कौन बने तो ये बने शक्तिकान दास आरबिया के पचिस में गवर्नर बने इंडिया के नए चीफ एकनोमिक एडवाइजर कौन बने है तो यह बने है कृष्टमूर्थी सुबर्मनियम बाहत के नए बित सजीप कौन बने है तो यह बने है एंज जह नेक्स्ट कोशन है Miss Word 2018 का खिताब किसने जीता तो Miss Word 2018 का खिताब जीता है Venesha Ponce ने जो कि Mexico गी है नेक्स्ट कोशन है भारतिय फिल्म एन टेलीविजन सहस्तान का अध्यक्स किसे निक्त किया गया है तो ये निक्त किया गया है विजेंदरपाल सिंग को नेक्ट कुशन है देश का सबसे बड़ा राष्टिय कैंसर संस्थान कहां खोला गया तो ये खोला गया है जजर में यानिकि हर्याणा में खोला गया है नेक्ट्स कुशन है तिन देशों के बीच hand-in hand सेनब्भ्यास आयुथ हुआ तो यह हुआ था भारत और चीन के बीच में hand-in hand XIU थी भारत और चीन के बीच में नेक्स्ट कुशन है 54 ग्यान बीट पुरसकार 2018 कि से मिला तो यह मिला है अमिताब घौष को कहां पर दुनिया की सबसे बड़ी अर्भी और्डियो लाइब्रेरी लॉंच की गई है तो यह की गई है दुबाई में नेस्ट कुशन है 26 जन्वरी दुए 19 को रेपलिटे पर चीफ गेस्ट कौन होंगे तो 26 जन्वरी पर चीफ गेस्ट होंगे सिरिल राम फोसा जो की दक्षिड अफरिका के राश्ट पती है नेस्ट कुशन है स्टार स्क्रीन अवार्ड 28 का सरफसेष्ट अभिनेता और सरफसेष्ट अभिनेतरी का अवार्ड किसे मिला तो सरफसेष्ट अभिनेता का अवार्ड मिला है दो लोगों को रनवीर सिंग और राचकुमर राव को और सरफसेष्ट अभिनेतरी का को, next question है, Star Basket Award में सर्फ से फिल्म का अवार्ड किसे मिला, तो यह मिला ए, istri, istri movie को मिला है, west film award, next question है, किसे भारतिय महिला cricket team, किसे भारतिय महिला cricket team का नया coach निउक्त किया गया है, तो ये किया गया है W.B. रमन को भारतिय महिला क्रिकेट टीम का नया कोच निक्त किया गया है नेक्ट कोशन है टाइम्स पत्रिका के परसन आफ दा इयर किसे नामित किया गया तो ये किया गया है जमाल खशोगी को जो कि साउधी के पत्रिकार है नेक्स्ट कोशन है Miss Universe 2018 का खिताब किस ने जीता तो Miss Universe का खिताब जीता है Catriona Gray ने जो की Philippines की है नेक्स्ट कोशन है Golden Shoe Award 2018 किसे मिला तो ये मिला है Lionel Messi को नेक्स्ट कोशन है बहात के सबसे भारी उपग्रे का क्या नाम है जिसे हाली में लॉंच किया गया था तो इसका नाम है G711 ये बहात का सबसे भारी उपग्रे है Next कोशन है Forbes 12-14 सूची के अनुसार विश्व की सबसे सक्सी साली महिला कौन सी है तो ये है Angela Markel विश्व की सबसे शक्तिसाली महिला Next कोशन है विश्व क्रशी और खाक सम्मेलन का आयोजन कहां हुआ तो इसका आयोजन हुआ था जहारकंड में Next कोशन है भाहत की पहली प्राइबेट मानब रहित बिमान फैक्टरी कहां शुरू हुई है तो ये शुरू हुई है हाईदराबाद में Next कोशन है कौन साइकल से दुनिया का चक्कल लगाने वाली सबसे तेज एशियाई महिला बन गई है तो ये बनी है बेदांगी कुलकर्णी Next कोशन है भारत द्वाराद G20 शिखर सम्मेलन की मेजवानी किस वर्ष की जाएगी तो 2022 में भारत G20 शिखर सम्मेलन की मेजवानी करेगा तूसान 22 में Next कोशन है विश्व मिर्दा दिवस कब मनाया गया तो ये मनाया जाता है 5 दिसंबर को Next कोशन है Startup Ranking 2018 में प्रतमिस्तान किस राज़ी को मिला तो प्रतमिस्तान मिला है गुजरात को Startup Ranking 2018 में Next कोशन है उत्व प्रदेश के किस स्टार्टप को संयुक्त राष्ट ने समानित किया तो Help Us Green उत्व प्रदेश का एक स्टार्टप है जिसे UN ने समानित किया है Next कोशन है GST परिशद ने कितनी बस्तूओं और स्विवाओं पर GST दर को कम किया तो ये किया है 23 बस्तूओं पर 23 Next कोशन है Georgia की पहली महिला राष्पती कौन बनी है तो ये बनी है Salome, जुर, विश्विली Georgia की पहली महिला राष्पती बनी है Next कोशन है किसने शीलंका के प्रिधान मंत्री के पत्की शपत ली तो ये ली है रानेल बिक्रम सिंगे ने ये शीलंका के नए पी-म बने है Next कोशन है किसे ICC महिला 2020 का कप्तान बनाए गया है तो ये बना गया है Harmanpreet Kaur को Next कोशन है भाद की पहली इंजन रही ट्रेन का क्या नाम है मतलब इंडिया की फर्ष्ट इंजन रही ट्रेन का क्या नाम है तो इसका नाम है ट्रेन 18 18 ये क्योंकि ये 2018 में लॉंच हुई है तो इसलिए नाम रखा गया इसका train 18 नेक्ट कोशन है किस राज सरकार ने पूर प्रिधानमंती अटल भिहारी बाचपाई के नाम पर अम्ब्रेला बिश्वदाले बनाने का ऐलान किया है तो ये अम्ब्रेला बिश्वदाले बनाने का ऐलान किया है और तप्रिधे सरकार ने तो फ्रेंट्स ये थे कुछ इंपोटेंट कोशन दिसम्बर मंत के जो कि आने वाले एक्जाम्स में के लिए इंपोटेंट है तो थैंक्यू फॉर वाचिंग इस वीडियो